वाराणसी में फ्लाईओवर हादसा होता है और उस हादसे में लगभग 20 से अधिक लोग मारे भी जाते हैं। मंजर ऐसा कि देखकर किसी के भी रोंगटे खड़े हो जाएं। और हादसा होता है एक निर्माणाधीन फ्लाईओवर का पिलर राहगीरों के ऊपर गिर जाने से। जी हां, बात उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर में मंगलवार को हुए हादसे की हो रही है। लेकिन अब सवाल ये है कि अगर उस हादसे की जिम्मेदारी तय करने की बात आए तो किस पर की जाएगी? फ्लाईओवर का निर्माण करने वाले ठेकेदार पर, शासन या फिर प्रशासन पर, या ग्रह नक्षत्र और तारों पर? स्वाभाविक है कि जिम्मेदारी शासन प्रशासन की ही तय होती है। ठेकेदार को ठेका देने वाला भी शासन प्रशासन ही होता है। निर्माण के काम में भ्रष्टाचार होता है तो भी शासन प्रशासन की अनदेखी से ही होता है। तभी तो हादसों में जो लोगों की जान गई है उसका मुआवजा सरकार से मांगा जाता है। अगर कोई हादसा बड़ा हो जाए तो सरकारों से इस्तीफा भी मांगा जाता है और अफसर अधिकारियों के तबादले भी होते हैं। आपको बता दें कि जिम्मेदारी तय करने के लिए शासकीय, प्रशासकीय और न्यायिक जांच समितियां बनाई जाती हैं। अब अगर हम यूं कहें कि हादसा तो ग्रह नक्षत्र और तारों की गलत जुगलबंदी से हुआ है और इसे ही सच मान लिया जाए तो फिर शासन प्रशासन का तो कोई दोष ही नहीं रह जाता है, क्योंकि ग्रह नक्षत्रों पर किसका जोर है। इसे इस तरह भी समझ सकते हैं कि जो होना है वो तो होता ही है, होनी को भला कोई कौन टाल सकता है, फिर चाहे इंसान कितना भी कोशिश क्यों न कर ले। और वाराणसी के इस फ्लाईओवर हादसे को भी इसी तरह से देखा जा रहा है और ये माना जा रहा है कि जिस हादसे में सैकड़ों लोग घायल हुए, लगभग 20 लोगों की जानें भी गईं, जबकि मृतकों की गिनती बढ़ती ही जा रही है। वो हादसा किसी इंसानी गलती से नहीं, लापरवाही या फिर भ्रष्टाचार के चलते नहीं हुआ। उसके लिए शासन प्रशासन भी जिम्मेदार नहीं है। उसके लिए अगर जिम्मेदार हैं तो बस 3 ग्रह। आपको बता दें कि 3 ग्रह वो हैं इस हादसे के जिम्मेदार, जिसमें सूर्य, मंगल और शनि के त्रिकोण को हादसे की वजह बताया जा रहा है और इस आधार पर ज्योतिषियों से चर्चा करने के बाद बताया जा रहा है। और इस घटना को ग्रहों का खेल बताते हुए ये भी कहा जा रहा है कि ग्रहों की स्थिति पृथ्वी पर रहने वालों को प्रभावित करती है और ये ग्रह इंसान के अच्छे और बुरे समय के लिए जिम्मेदार भी होते हैं।
आपको बता दें कि ग्रहों की विशेष स्थिति प्राकृतिक आपदा हादसे का कारण नहीं बनती हैं। फ्लाईओवर हादसे के लिए भी ग्रहों की खास स्थिति को जिम्मेदार माना जा रहा है। यानी कहा जा सकता है कि योगी सरकार, वाराणसी प्रशासन और फ्लाईओवर बनाने वाले ठेकेदार तो बस नाम मात्र हैं। होनी तो होनी थी, ग्रहों के त्रिकोण से होनी थी और इन ग्रहों के कारण आगे भी ऐसे ही होनी होती रहेगी। इस आधार पर फिर तो हमें ये भी मान लेना चाहिए कि प्राकृतिक आपदाएं प्रकृति के साथ मानवीय खिलवाड़ के चलते नहीं आती। सड़क दुर्घटनाएं, आगजनी की घटनाएं या फिर अपराध सभी ग्रहों की उठापटक के कारण ही होते हैं। इसलिए फिर भारतीय अदालतों में पड़े करोड़ों विचाराधीन मामलों को रद्द करके और जेलों में बंद कैदियों को रिहा करके ग्रहों पर मुकदमा चलाया जाए। इस बात को आप भी जरा सोचिएगा कि क्या ये सही है कि इतने बड़े हादसे होने के बाद भी इसकी जिम्मेदारी लेने के लिए कोई सामने नहीं आ रहा है और इसकी जिम्मेदारी ग्रह नक्षत्रों पर डाल दी जा रही है और उनको ही इसका जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। next9spiritual की रिपोर्ट।